भाई और बेहनों, हमारी सरकार ने जो कदम उठाए, हमारी राज्य सरकारों ने जो कदम उठाए, और आज देख रहे हैं मद्द परदेश में किस प्रकार से किसानों की भलाई के लिए काम हो रहे हैं, वो पूरी तरह किसानों को समर्पित है, अगर मैं वो सारे कदम गिनाने जाओं तो शायद समय बहुत कम पड़ जाएगा लेकिन मैंने कुछ उधारण इसलिए दिये ताकि आप हमारी सरकार की नियत को परक्ष सके हमारे ट्रैक रिकोर्ड को देख सके हमारे नेक इरादों को समझ सके और इसी आधार पर मैं विश्वास से कहता हूँ कि हमने हाल में जो कुर्शी सुधार किये हैं उसमें अव विश्वास का कारण ही नहीं है जूट के लिए कोई जगए ही नहीं है मैं अब आप से कुर्शी सुधारों के बार बोले जा रहे सबसे बड़े जूट के बारे में बात करूंगा बार बार उस जूट को दोराया जा रहा है जोर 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 हटानी ही होती तो स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई आपने भी नहीं की ते हम भी नहीं करते हैं हमने तो आसा नहीं कि हमने तो लागू की दूसरा यह हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंबीर है कि हर बार बुवाई से पहले MSP की गोशना करती हैं इससे किसान को भी आसानी होती हैं उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है वो कुछ बदलाव करना चाहता है तो उसे सुवीधा होती है साथियो छे महिने से जादा का समय हो गया जब यह कानून लागू किये गए यह कानून तो लागू हो चुके थे 6 मेने पहले हो चुके थे कानून बनने के बाद भी वैसे ही MSP की गोषणा की गई जैसे पहले की जाती थी कोरोना महमारी से लड़ाई के दोरान भी यह काम पहले की तरक किया गया MSP पर खरीदी भी उनी मंडियों में हुई जिन में कानून बनने से पहले होती थी कानून बनने के बाद भी वही हुई अगर कानून लागू होने के बाद भी MSP की गोशना हुई MSP पर सरकारी खरीदी हुई उनी मंडियों में हुई तो क्या कोई समझदार इस बात को स्विकार करेगा कि MSP बंद हो जाएगी और इसलिए मैं कहता हूँ इससे बड़ा कोई जूठ नहीं हो सकता इससे बड़ा कोई शरियंत्र नहीं हो सकता और इसलिए मैं देश के प्रतेक किसान को इविश्वास दिलाता हूँ कि पहले जैसे MSP दी जाती थी वैसे ही दी जाती रहेगी MSP न बंध होगी न समाप्त होगी साथियों अब मैं आपको जो आंकड़े दे रहा हूं वो दूद का दूद और पानी का पानी कर देंगे पिछली सरकार के समय गेहू पर MSP थी 1400 रुपिय प्रती क्विंटल हमारी सरकार प्रती क्विंटल गेहू पर 1975 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय धान पर MSP थी 1310 रुपिय प्रती क्विंटल हमारी सरकार प्रती क्विंटल धान पर करीब 1870 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार में ज्वार पर MSP की MSP थी 1520 रुपए प्रतिक्विंटल, हमारी सरकार ज्वार पर प्रतिक्विंटल 2640 रुपए MSP दे रही हैं पिछली सरकार के समय मसूर की दाल पर MSP थी 1950 रुपए हमारी सरकार प्रतिक्विंटल मसूर दाल पर 5100 रुपए MSP दे रही हैं पिछली सरकार के समय चने पर MSP थी इकती सो रुपी है हमारी सरकार अब चने पर प्रतिक विंटल इक्यावन सो रुपी MSP दे रही है पिछली सरकार के समय तूर दाल पर MSP थी 4,300 रुपिय प्रतिक्विंटल, हमारी सरकार तूर दाल पर प्रतिक्विंटल 6,000 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय मुंग दाल पर MSP थी 4,500 रुपिय प्रतिक्विंटल, हमारी सरकार मुंग दाल पर करीब 7,200 रुपिय MSP दे रही है साथियों, यह इस बात का सबूत है कि हमारी सरकार MSP समय समय पर बढ़ाने को कितनी तवज्जो देती है, कितनी गंभीरता दे देती है MSP बढ़ाने के साथ ही सरकार का जोर इस बात पर भी रहा है कि जादा से जादा अनायच की खरीदारी MSP पर की जाए पिछली सरकार ने अपने 5 साल में किसानों से लगबग 1700 लाख बैट्रिक तन धान खरीदा था हमारी सरकार ने अपने 5 साल में 3000 लाख मेट्रिक तन धान किसानों से MSP में खरीदा, करीब करीब डवल पिछली सरकार ने अपने 5 साल में करीब पौने 4 लाख मेट्रिक तन तिलहन खरीदा था हमारी सरकार ने अपने 5 साल में 56 लाख मेट्रिक तन से जादा MSP पर खरीदा है अब सोचिए कहां पौने 4 लाख और कहां 56 लाख यानि हमारी सरकार ने न सिर्फ MSP में वृद्धी की बल्कि जादा मात्रा में किसानों से उनकी उपज को MSP पर खरीदा है इसका सबसे बड़ा राब यह हुआ है कि किसानों के खाते में पहले के मुकाबले कहीं जादा पैसा पहुचा है पिछली सरकार के 5 साल में किसानों को धान और गेहूं की MSP पर खरीदने के बढ़ले में 3,74,000 करूर रुपिय मिले थे हमारी सरकार ने इतने ही साल में गेहूं और ध्यान की खरीद करने किसानों को आठ लाक करूर रुपिय से जादा दी